अरे बहू, आज तो सब्जी में कितनी मिर्च डाल दी है, रेखा जी लगभग चिल्लाते हुए बोली। मैंने तो बहुत कम मिर्च डाली है मम्मी जी, रश्मि ने अपनी सास रेखा से कहा। पता नहीं क्या सीख कर आई है अपने घर से, और ऐसे हैं इसके माँ बाप जो कुछ सिखा कर नहीं भेजा, कोई भी काम ठीक से नहीं कर पाती है। रेखा जी की बात सुनकर उनका बेटा अप, रोहन अपनी माँ की ही हाँ में हाँ मिलाते हुए बोला, सही कह रही हो माँ, पता नहीं क्या देख कर लाई थी तुम इसको इस घर में। यह सब सुन रश्मि की ननंद बोली, अरे मम्मी जी, सब्जी तो सचमुच तीखी नहीं है। अपनी मम्मी को भाभी के ऊपर चिल्लाते हुए नीलम को बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। मम्मी क्यों भाभी पर चिल्ला रही हो? अरे भाई तुम भी। तभी रेखा जी अपनी बेटी नीलम को चुप करते हुए बोली, <clears throat> तुम नहीं जानती हो नीलम, इसे कोई काम करना ठीक से नहीं आता। अभी तुम तुम्हें यहाँ आए हुए दो दिन हुए हैं तो तुम्हें कुछ नहीं पता। नीलम बोली, मम्मी मैं इन दो दिनों में देख भी रही हूँ, आप लोग हर छोटी छोटी बात पर भाभी के हर काम में कमियां निकालते रहते हो। कभी कहते हो रोटी जल गई है, कभी कहते हो नमक ज़्यादा हो गई है। पूरे दिन घर का काम करती रहती हैं, थोड़ी देर बैठ क्या जाती हैं, आप उन्हें चैन से बैठने नहीं देते हो। आप शुरू कर दे शुरू करती हैं और पीछे से भैया भी आपका साथ दे देते हैं। अगर आपको कहना ही है तो आप भाभी को प्यार से भी तो समझा सकती हैं, लेकिन आप तो एक ही बात का बतंगड़ बना देती हैं। यही तो होता है माँ के घर, माँ घर में लड़ाई का कारण। भैया तो उन्हें ब्याह कर लाए हैं, वह भी उन्हें उल्टा सीधा बोलते रहते हैं, और उन्हें समय तो दीजिए अपना घर संभालने के लिए। नीलम अपनी माँ और भाई के भाई के इस व्यवहार से बहुत दुखी हुई। रेखा जी बोली, अरे नीलम, तुझे तो बहुत चिंता हो रही है अपनी भाभी की। नीलम ने कहा, क्यों ना हो मम्मी, आखिर मैं भी तो किसी के घर की बहू हूँ और आपकी बेटी। जब मुझसे अपने ससुराल में कोई गलती हो जाती है और मैं आपसे बताती हूँ तब तब तो आप यह कहती हैं कि बेटी धीरे धीरे सब सीख जाओगी। फिर आप भाभी को धीरे धीरे क्यों नहीं सीखने देती हो? क्यों बात बात पर उन्हें डांटती रहती हो? नीलम की बात सुनकर रेखा बोली, तू अपनी बराबरी उससे मत कर, बेटी बेटी होती है और बहू बहू होती है। नहीं मम्मी जी, जैसी बेटी में बहू <clears throat> आपको वैसी ही आपकी बेटी भाभी भी उनकी भाभी भी अभी उनकी शादी को तीन महीने भी नहीं हुए हैं और वह आप लोगों के बारे में क्या सोचती होंगी। तभी नीलम का भाई रोहन बोला, अरे इतने दिनों में सीखने वाली औरत सब कुछ सीख जाती है, क्या यह अपने घर नहीं करती होगी काम? रश्मि अपने पति और सास की बातें सुन रही थी। अपनी सास के कहने का इतना बुरा नहीं लगा, लेकिन पति के इस व्यवहार से रश्मि के दिल को बहुत ठेस पहुंची। रश्मि पति उसका बात बात पर तिरस्कार करता रहता था। रेखा जी अपनी बेटी को समझाते हुए कहती हैं, तू क्या समझती है नीलम, मैं अपनी बहू को प्यार नहीं करती? मम्मी आप लाख भाभी को प्यार करती हो, लेकिन इस तरह आप बात बात पर उनको ताने देती रह, रहोगी तो उनके दिल में आपके लिए प्यार ख़त्म हो जाएगा। यह मैं बिल्कुल नहीं चाहती कि भाभी के दिल में आपका मान सम्मान ख़त्म हो जाए और वह आपको पलटकर जवाब देने लगे। और यह आपके हाथ में है कि आपको अपनी बहू को कैसे रखना है। आपको पता है, जब मेरी शादी हुई थी और मैं पहली बार ससुराल गई थी, तब मेरी सास ने मुझे सारे काम बड़े प्यार से सिखाए थे, लेकिन उन्होंने कभी भी आपको या पापा को दोषी नहीं ठहराया, बल्कि वह हमेशा यही कहती थी कि आजकल के बच्चे पढ़ाई लिखाई के कारण घर के कामकाज में पिछड़ जाते हैं और आप तो भाभी को के मम्मी पापा को कोसने से पीछे ही नहीं हटती हो। जरा सोचिए, मेरी सास अगर आप लोगों के बारे में यह सब बोलती है कि माँ बाप ने क्या सिखाया, मायके से क्या सीख कर आई है, तो आपको या मुझे कैसा लगेगा? मम्मी, मेरा आपसे सिर्फ इतना ही कहना है कि भाभी को थोड़ा समय दो। आपके इस तरह के व्यवहार से वह कोई काम जल्दी से नहीं सीख पाएगी और उनके मन में हर समय में डर बना रहेगा कि कहीं कोई गलती ना हो जाए। मम्मी, मुझको लगता है कि आपके अंदर सास वाले सारे गुण आ गए हैं। भाई की शादी के बाद वह ज़्यादा दिन नहीं रुक पाई। अपनी भाभी की ऐसी स्थिति देखकर उसे बहुत बुरा लगा, इसीलिए उसने अपनी माँ को प्यार से समझाते हुआ कहा, मेरी तरह आप भाभी को भी प्यार करिए, एक अच्छी माँ बनकर। बेटी की बात सुनकर रेखा जी की आंखों में आंसू भर आए। रेखा जी ने बेटी और बहू को गले लगाते हुए कहा, अच्छा किया बेटा, तूने मेरी आंखें खोल दी। मैं सचमुच कुछ लोगों के बहकावे में आकर अपनी बहू के साथ इस तरह का व्यवहार करने लगी थी, लेकिन अब मुझे समझ आ गया है, बहू भी बेटी ही होती है।
रोहन ने भी रश्मि से माफ़ी मांगी और बोला, रश्मि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ जो गलत व्यवहार किया है उसके लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। रश्मि बोली, नहीं रोहन, ऐसी बात मत करिए, मुझे अपनी सासू माँ और पति का प्यार मिल गया, इससे ज़्यादा मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।